आज चलिए हम बनाते हैं एकदम स्ट्रीट वाली momo और साथ में ही रेड और स्पाइसी वाली चटनी और एक वाइट वाली चटनी कहीं कहीं सर्व की जाती है, उसे ही बनाकर हम तैयार करेंगे बिल्कुल आसान तरीके से। एंड फ़र्स्ट टाइम में आप बिल्कुल परफेक्ट बनाओगे, कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। बिल्कुल टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आपके साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो को बिल्कुल एंड तो वॉच करना एंड देखने के बाद ट्राई ज़रूर से करना। तो जब भी आप momo बनाते हो तो सबसे पहले momo का आटा लगाना। तो मैंने यहाँ पर बॉल में ऐड किया है एक कप और हाफ कप इतना मैदा। एंड अभी बारिश का मौसम है तो आप मैदा को एक बार ज़रूर से छान कर यूज़ करना। और एक चौथाई छोटा चम्मच ऐड कर देंगे नमक और बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बट जो बाहर वाला momo होता है उसका जो आटा है उसमें ना तो तेल ऐड होता है और ना ही नमक, तो आप चाहो तो स्किप कर सकते हो। और एक छोटा चम्मच ऐड करिए रिफाइंड ऑयल, अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। तो बस थोड़ा सा ही यहाँ पर तेल ऐड करना है, ज़्यादा ऐड कर दोगे तो हमारा momo ट्रांसपेरेंट बनेगा, जो स्टफिंग है बिल्कुल आर पार दिखेगी। एंड अगर आप बराबर यहाँ पर तेल ऐड करोगे तो हमारा momo बिल्कुल वाइट बनकर तैयार होगा। तो चलिए अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो कोई गरम गरम पानी नहीं लेना है, आपको नॉर्मल रूम टेम्परेचर का पानी लेना है। थोड़ा थोड़ा ऐड करेंगे एंड थोड़ा टाइट आटा लगाकर तैयार कर देंगे। तो चलिए यहाँ पर momo का आटा बिल्कुल तैयार है, देख सकती हूँ। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर टाइट लगाया है, तो इसे हम ढककर कम से कम 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट पर रखेंगे, क्योंकि जो मैदा है बेलने के बाद बहुत ज़्यादा फैलता भी है और बहुत जल्दी वो सिकुड़ भी जाता है। तो अगर आप मैदा को अच्छे से रेस्ट करवाओगे तो वो वाली प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी। एंड मैंने यहाँ पर एक कप पानी लिया था, तो मुझे हाफ कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लगा है। एंड अब चलिए हम चटनी बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ का लाल लाल टमाटर लिया है। अगर आप नेचुरल लाल टमाटर का यूज़ करोगे तो कोई कलर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं टमाटर को दो पार्ट में कट कर दे रही हूँ और जो टमाटर का बैक पार्ट होता है उसे हम कट करके निकाल देंगे। और साथ में ही momo को स्पाइसी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है सात से आठ तीखी वाली सूखी लाल मिर्च। तो मिर्चों का हम डंठल यहाँ पर तोड़ देंगे। तो जितना आपको स्पाइसी पसंद है उस हिसाब से आप यहाँ पर लाल मिर्च लेना। और छः सूखी हुई काश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ। तो इससे जो हमारा चटनी है उसका कलर बहुत अच्छा आएगा एंड क्वांटिटी बढ़ेगी, बट हाँ स्पाइसी बिल्कुल नहीं होगी। तो इसका भी हम डंठल तोड़कर निकाल देंगे। एंड अब चलिए हम बना लेते हैं चटनी। तो मैंने यहाँ पर लिया सॉस पैन, इसमें ऐड कर दे रही हूँ टमाटर, काश्मीरी लाल मिर्च और सूखी हुई लाल मिर्च। और आठ से दस के आसपास गार्लिक क्लोव ऐड कर रही हूँ और दो कप इतना पानी ऐड कर देंगे। और स्पेशली जो मिर्च है उसे हम पानी में अच्छे से डुबो देंगे ताकि अच्छा खासा ये सॉफ्ट हो जाए। और अब यहाँ पर हम चटनी को ढककर आठ से नौ मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो मैंने इसे छोटे वाले चूल्हे पर कर दिया है ताकि आराम से ये साइड में पकता रहे। एंड अब चलिए हम स्टफिंग की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कैबेज लिया है, तो इसका मैं हाफ यूज़ करने वाली हूँ। मतलब आपको जितना स्टफिंग बनाना है उस हिसाब से आप यहाँ पर पत्ता गोभी का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अच्छे से पत्ता गोभी एकदम भरा भरा है, तो ये बहुत अच्छे से ग्रेट हो जाएगा।
तो अब हम चलिए पत्ता गोभी को ग्रेट कर लेते हैं। तो जो ग्रेटर का मोटा वाला साइड है उसे ग्रेट करेंगे, बहुत अच्छा हो जाएगा। एंड अगर आपके पास चॉपर है तो आप उसका इस्तेमाल कर लो या फिर हाथों से भी बिल्कुल फाइन चॉप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर हाफ पत्ता गोभी को ग्रेट कर दिया है, देख सकते हो कितना अच्छा फाइन तैयार हुआ है। एंड अब नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया गाजर। तो गाजर को अच्छे से बस वॉश कर लेना है, छीलने की कोई ज़रूरत नहीं है। एंड इसे भी हम जो फाइन वाला साइड है उसे हम ग्रेट कर देंगे। तो आज मैं स्टफिंग के लिए सिर्फ और सिर्फ कैरेट और कैबेज का यूज़ करने वाली हूँ। आप यहाँ पर प्याज, शिमला मिर्च, कॉर्न, मशरूम, पनीर, चिकन कुछ का भी इस्तेमाल कर सकती हो। तो चलिए दोनों चीज़ों को मैंने अच्छे से फाइन ग्रेट कर दिया है। इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच इतना नमक। अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे और कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रखेंगे ताकि जो नमक है उसकी वजह से कैबेज और कैरेट का एक्स्ट्रा पानी रिलीज़ हो जाए। अब चलिए एक बार हम टमाटर और मिर्चों को चेक कर लेते हैं। देख सकती हो काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो पहले हम इसे कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे एंड उसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे। तब तक चलिए एक पेस्ट बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया छोटा वाला ग्राइंडर जार और इसमें ऐड कर रही हूँ दस से बारह के आसपास गार्लिक क्लोव और छोटा छोटा चार टुकड़ा अदरक का और चार हरी मिर्च। बस सभी चीज़ों को हम दरदरा यहाँ पर पीस कर तैयार कर लेंगे। तो देख सकती हो काफ़ी अच्छे से पीस गया है, कोई पानी वानी की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा दरदरा इसे हम पीस लेंगे। अब चलिए हम स्टफिंग को कंप्लीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर गाजर और कैबेज को रखे हुए अप्रॉक्स पाँच से सात मिनट हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक बॉल और इसके ऊपर कॉटन का एक कपड़ा रख रही हूँ और जो कैबेज और कैरेट है इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे कपड़े पे एंड हाथों से अच्छे से निचोड़ लेंगे, जितना भी एक्स्ट्रा पानी उसे हम निकाल लेंगे। तो ऐसे तो देखने में बिल्कुल नहीं लगेगा कि इसमें पानी है, बट देख सकते हो कितना मात्रा में इसमें पानी है। तो जो स्टफिंग है उसे ट्रांसफ़र कर देंगे दूसरा बॉल में। तो मैंने दो बैच में यहाँ पर पानी को निचोड़ा था, तो अच्छे से यहाँ पर हम स्टफिंग को फैला लेंगे। अब जो ये पानी है आप इसे बिल्कुल मत फेंकना, आप इसका सूप बना सकते हो या फिर किसी भी सब्ज़ी में इस्तेमाल कर सकते हो उसे पतला करने के लिए। और अब चलिए मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ दरदरा पिसा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च जो कि हमने पहले बनाया था। और पानी रिलीज़ करने के लिए हमने पहले भी नमक ऐड किया था तो उसका फ्लेवर अभी भी है, इसलिए मैं यहाँ पर एक चौथाई छोटा चम्मच ऐड कर रही हूँ। और एक चौथाई छोटा चम्मच ऐड कर देंगे काले मिर्च का पाउडर। बस अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जनरली यही वाली स्टफिंग मार्केट में यूज़ की जाती है, वो कोई कॉर्न, शिमला मिर्च, प्याज वगैरह स्टफिंग में बिल्कुल नहीं ऐड करते हैं। और फाइनली मैं यहाँ पर ऐड कर दे रही हूँ फाइन चॉप किया हुआ धनिया पत्ता एंड हमारी स्टफिंग बिल्कुल तैयार हो चुकी है। एंड अब चलिए हम बना लेते हैं momo की स्पाइसी लाल वाली चटनी। तो यहाँ पर टमाटर और मिर्च अच्छे से ठंडा हो चुका है, तो यहाँ पर हम टमाटर का छिलका नहीं निकालने वाले हैं, इसी से हमारी चटनी एकदम दरदरी स्ट्रीट स्टाइल तैयार होगी। तो चलिए अब यहाँ पर हम बिना पानी का ट्रांसफ़र कर देंगे ग्राइंडर जार में।
एंड जो ये पानी देख रहे हो, इसका इस्तेमाल हम बाद में करने वाले हैं। तो चलिए मैंने यहाँ पर चटनी को बिल्कुल परफेक्ट दरदरा पीस कर तैयार कर लिया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हो, एकदम ऐसा ही स्ट्रीट वाला होता है चटनी। अब चलिए हम चटनी में लगा लेते हैं एक तड़का। तो पैन में ऐड कर रही हूँ एक चम्मच तेल। एंड जब तेल गर्म हो जाए तो ऐड कर देंगे दरदरा पिसा हुआ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, हल्का सा सौटे करेंगे। और उसके बाद ऐड कर देंगे पिसा हुआ लाल मिर्च और टमाटर। मिक्स करेंगे थोड़ा सा। और जो पानी हमने रखा था वो और साथ में ग्राइंडर जार में आधा कप पानी इतना और ऐड करके वो मैं यहाँ पर ऐड कर दे रही हूँ। और साथ में ऐड कर देंगे नमक। तो मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच ऐड किया है और दो छोटा चम्मच ऐड कर देंगे चीनी, क्योंकि तीखा के साथ थोड़ा मीठा भी रहेगा तो अच्छा लगेगा। और एक छोटा चम्मच ऐड कर दे रही हूँ मैं यहाँ पर विनेगर। आप इससे चटनी को लंबे समय तक स्टोर कर सकते हो और हल्का सा खटास आएगा, लेमन जूस का भी यूज़ कर सकते हो। और एक छोटा चम्मच ऐड कर देंगे सोया सॉस और चटनी को अब यहाँ पर पकाएंगे पाँच से सात मिनट के लिए ताकि थोड़ा सा थिक हो जाए। एंड ये वाली चटनी आप ऐसे ही ट्राई करना, आपको इतना ज़्यादा पसंद आने वाला मैं बता नहीं सकती हूँ। तो सात से आठ मिनट के बाद ये तैयार है। आप एक और इसकी कंसिस्टेंसी देख लो, ठंडा होने के बाद और भी ज़्यादा ये थिक हो जाएगा। तो चलिए हमारी लाल और तीखी वाली momo की चटनी तो बिल्कुल तैयार हो चुकी है। एंड अब मैं यहाँ पर एक बना रही हूँ वाइट वाला चटनी, जो कि कहीं कहीं सर्व किया जाता है momo के साथ, वैसे तो मेयोनीज़ भी चलता है। तो मैंने यहाँ पर लिया है आधा कप इतना मूंगफली। यहाँ पर हम मूंगफली को अच्छे से कर लेंगे रोस्ट। तो दो मिनट में ये अच्छा खासा भुन जाता है, देख सकती हूँ कवर यहाँ पर हट रहा है। तो इसे हम पहले कर लेंगे कम्प्लीटली ठंडा और इसका जो छिलका उसे हम निकाल लेंगे। और जिस ग्राइंडर जार में हमने अदरक, लहसुन, हरी मिर्च पीसा था उसी में मैं यहाँ पर चटनी बना रही हूँ। तो थोड़ा सा मैंने रहने दिया है और जो मूँगफली उसे ऐड कर देंगे और साथ में ऐड कर देंगे दो से तीन बड़ा चम्मच पानी और दरदरा पीस कर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं पीसना है। तो देख सकते हो आप इसकी कंसिस्टेंसी। और साथ में मैंने यहाँ पर पैन में ऐड कर दिया है एक कप इतना पानी और एक चम्मच ऐड करी कॉर्नफ्लोर। अभी फ्लेम को मैंने ऑन नहीं किया है, बस अच्छे से मिक्स करेंगे, कोई भी लम्स नहीं रहना चाहिए। और आधा छोटा चम्मच या फिर टेस्ट अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे नमक। और जो हमने बादाम और पानी को पीसा था उसे ऐड करेंगे एंड मीडियम फ्लेम पर सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ मिनट के लिए पकाएंगे। एंड यहाँ पर वाइट वाली चटनी बिल्कुल तैयार है, आप इसे मेयो की जगह सर्व कर सकते हो। अब चलिए एक बार हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं आटा को, तो काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। वापस से एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसे गूंद लेंगे, मतलब स्मूथ कर लेंगे। एंड अब चलिए इसकी हम छोटी छोटी लोई बना लेंगे। तो पहले मैंने यहाँ पर आटा को चार पार्ट में डिवाइड किया है एंड उसके बाद लंबा करके छोटा छोटा कट कर ले रही हूँ। एंड एक लोई लेकर अच्छे से उसे हम दबाकर गोल कर लेंगे। एंड सभी को मैंने सेम तरीके से बनाकर तैयार कर लिया है। एंड अब चलिए हम छोटी छोटी पूड़ी बना लेते हैं। तो बस इसे हम मीडियम थिक बेल कर तैयार करेंगे बिल्कुल इस तरीके से। एंड आप चाहो तो एक बड़ी पूड़ी बनाकर उसमें से छोटा छोटा भी गोल निकाल सकते हो। एंड चलिए अब हम इसे फील कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर हाथ में ले लिया है पूड़ी और इसमें रखेंगे स्टफिंग। आपको जितना पसंद है उस हिसाब से आप यहाँ पर स्टफिंग भरना। एंड जो momo का एक साइड है उसमें हम चुट्टी बना देंगे बहुत सिंपल तरीके से।
और जो हाफ है उसमें हम चिपका देंगे। बहुत सिंपल है, कोई बच्चा भी इसे बना लेगा। तो एक बार आप इसका लुक देखो कितना ज़्यादा परफेक्ट है, एकदम सिंपल तरीके से आप इसे बनाकर तैयार कर लोगे। तो बस मैंने सेम तरीके से सभी को स्टफ़ कर दिया है एंड अब चलिए इसे हम स्टीम कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में सात से आठ कप इतना पानी रखा है ताकि पानी की कमी ना हो एंड इसके ऊपर मैं यहाँ पर एक प्लेट रख रही हूँ जिसमें कि होल है और इसे हम हल्का सा ग्रीस कर देंगे ताकि जो momo वो चिपके ना। आपके पास स्टीमर हो तो आप उसका यूज़ कर लेना एंड momo को प्लेस करेंगे थोड़ा थोड़ा दूर पर एंड ढककर कम से कम मीडियम फ्लेम पर आठ से नौ मिनट के लिए हम इसे स्टीम करेंगे। तो चलिए अब मैं आपको दिखा रही हूँ टोटल नौ मिनट के बाद काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुका है, बहुत ज़्यादा भी गर्म है। तो बस इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो मैं इसे निकाल रही हूँ एंड दूसरा तीसरा जो भी बैच है उसे सेम तरीके से स्टीम कर लेंगे। एंड अब चलिए हम इसे गर्मा गर्म सर्व करते हैं। आप इसका लुक देख सकते हो कितना ज़्यादा टेम्पटिंग है। आप इस तरीके से बनाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा momo पसंद आने वाले, एकदम स्ट्रीट की तरह बनकर तैयार होगा। एंड बस वाइट वाली और रेड वाली हम चटनी सर्व करेंगे। इस चटनी का तो कोई कंपेरिजन नहीं कोई और चटनी से। एंड इस लाल वाली चटनी को आप कम से कम सात से दस दिनों के लिए फ्रीज में रख सकते हो, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। एंड ऊपर से मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ फाइन चॉप किया हुआ धनिया पत्ता और चाट मसाला। एंड बस आप इस तरीके से एक बार ट्राई करो, मेरे कहने पे आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो इस कॉम्बो को ट्राई करो एंड ट्राई करने के बाद आपकी रेसिपी कैसे बनी कमेंट में ज़रूर से बताना एंड मेरी रेसिपी कैसी लगी वो भी ज़रूर से बताना। एंड चैनल पर नया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हो नेक्स्ट टाइम एक ऐसे रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।